सो हेलो गाइस, कैसे हो? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस, आज के इस video में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप realme c25 ki camera setting किस तरीके से ठीक कर सकते हो। तो गाइस, आज के इस video में मैं पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा। तो गाइस, video काफ़ी इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजेबल होने वाली है। तो गाइस, video को बिना स्किप किए video को पूरा देख। अगर video अच्छी लगे तो video को एक लाइक कर देगा। चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस कर लें, क्योंकि आपको इस चैनल पर आगे भी इसी तरीके की नॉलेजेबल वीडियोस मिलती रहेंगी। अगर frainds आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे Instagram पे पूछ सकते हो। मेरे Instagram की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप मुझे वहां से फॉलो कर सकते हो। चलिए गाइस, आज की video करते हैं स्टार्ट। तो गाइस, camera setting ठीक करने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपना कैमरा है उसे ओपन करना है। तो गाइस, आप यहाँ पे देख सकते हो जो कैमरा क्वालिटी है वो किस तरीके की है, अभी आप यहाँ पे देख सकते हो। अपन इस कैमरा क्वालिटी को ठीक कैसे करना है वो चीज़ अब आपको यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से समझना है। अब गाइस, आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको आ जाना है फिर से बैक। बैक आने के बाद frainds आपको जाना है अपने प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको अपने फ़ोन का नेट है उसे ओपन करना है। नेट ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है कैमरा एप्लीकेशन। तो मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ कैमरा, कैमरा यहाँ पे सर्च करता हूँ। जैसे ही कैमरा सर्च करता हूँ तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो frainds यहाँ पे कोई कैमरा नहीं आ रहा है। अब frainds आपको यहाँ पे क्या करना होगा, आपको यहाँ पे थ्री डॉट दिख रहे होंगे, आपको बस सिंपली थ्री डॉट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इन थ्री डॉट पे क्लिक करोगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। अब frainds आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे अब आपको पूरा प्रोसेस बिल्कुल ध्यान से देखना है। अगर आप ध्यान से नहीं देखते तो फिर गड़बड़ हो जाएगी। तो frainds आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा होगा मैनेज ऐप एंड डिवाइस। तो गाइस आपको simply manage app and device पे क्लिक करना है और आपको मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। मैनेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना कैमरा एप्लीकेशन है वो आपको यहाँ पे ढूंढ लेना है। तो गाइस स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे की ओर चले जाना है, आपको यहाँ पे कैमरा ढूंढ लेना है। यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो गाइस आपको फिर से ओवर रिव्यू पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद frainds आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे तो गाइस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब frainds आपको यहाँ पे अपना कैमरा एप्लीकेशन के और अपडेट यहाँ पे कर लेना है। अपडेट करने के बाद frainds आपका जो कैमरा है वो अपडेट हो जाएगा और काफ़ी अच्छी कैमरा क्वालिटी हो जाएगी और आपकी जो camera setting है वो सारी ठीक भी हो जाएंगी। तो गाइस आप इन्हीं सेटिंग को करके आप अपने फ़ोन की camera setting ठीक कर सकते हो। तो गाइस आज की video में बस इतना ही। अगर video पसंद आए तो video को एक लाइक जरूर कर दें। अगर चैनल पे नहीं हो तो channel subscribe कर बेल आइकन प्रेस करना। चलिए गाइस आज की video में बस इतना ही।